असलामों अलेकुम मेरा नाम है कामिल एसान एन विलकम टू ओ एलेक्स मोटर्स कार रिव्यू आज जो हमारे साथ गाड़ी मौजूद है उसका नाम है हिउनडाए इलांट्रा इलांट्रा हिउनडाए निशात मोटर्स ने मार्च 2021 में लॉंच की थी ये एक कॉम्पैक्ट जिसका पाकिस्तानी मार्किट में करोला ग्रांडे और सिविक एक्स के साथ कॉम्पैटिशन है आज हम इस गाड़ी के एक्स्टिरियर इंटिरियर और पर्फॉर्मेंस पे बात करेंगे और हर उस चीज़ पे बात करेंगे जो आपको हिल्प करेगी एक इनफॉर्म इस पॉइंट नहीं करेगा डूल कारेक्टर लाइन पूरे उस बोनेट पे चलती वी जा रही है जो एक गाड़ी को कंप्लीटली यूनीक तच देती है तो लाइट की अगर हम बात करें तो जैसे हमने पहले का बड़ी यूनीक लाइट्स हैं ट्राइंगुलर लाइट्स के साथ आते हैं यून्डा एलांट्र के अगर फ्रंट की बात की जाए तो इसके बोनेट और इसकी हेडलाइट इसे एक फ्रेश और फन फील देती है जो इस गाड़ी को डिस्टेंगुश करती हैं बाकी ओफरिंग से अब हम चलते हैं गाड़ी के साइट प्रोफाइल की तो सबसे पहले इनसान की नजर जाती है गाड़ी के वील्स की तरफ हिउंडा एलांट्रा 16 इंच के वील्स अप्लाइ करती है अपनी गाड़ी पे ऐलोई रिम्स के साथ आगे हम चले तो इसमें हम देख सकते हैं कि इतनी जादा प्रोणाउंस तो नहीं है लेकिन इसकी एक सीमलेस कारेक्टर लाइन चल रही हैं गाड़ी के पूरी साइट प्रोफाइल पे अब हम अगर बात करें गाड़ी के हैंडल की हिउंडा एलांट्रा स्मार्ट की यूज करती है स्मार्ट एंट्री होने की बदावलत विद प्रेस ऑफ बटन आप इसका दरवाजा खोल सकते हैं अगर हम साइट मिरर्स की बात करें तो ये गाड़ी LED इंटिग्रेटेट स्मार्ट रिट्राक्टिबल मिरर्स यूज करती है जो गाड़ी को एक डिस्तिंग्ट फील देते हैं साइट प्रोफाइल की तरफ से भी अब हम चलेंगे गाड़ी के बैक की तरफ बैक में जो म मज़ेदार ही है वो इसके लोगों के अंदर ही एक बटन मौझूद है जिसको आप अराम से दबाएंगे तो यह आपका ट्रंक खुल गया नेक्स हम चलेंगे गाड़ी की रियर लाइट की तरफ LED रियर कॉंबिनेशन लाम्स इसके अंदर यूज किये गए हैं साइड इंड पारकिंग गाइड लाइन्स भी मौझूद हैं अगर हम हिंडा इलांटर की इंजिन की बात करें तो यह गाड़ी आती है 2000 सी सी इंजिन के साथ जो बेस्ट है डी ओएच सी टेक्नॉलिजी के उपर और आता है सोला वाल्व के साथ यह इस वक्त अपनी काटिगरी के अंदर म मोटर्स कलब के नाम से है और काफी गाडियों का सेल परचेस करता हूं मैं अलेंटर की बात कीजिए तो अलेंटर एक बहुत अच्छी गाड़ी है और इसकी ड्राइब और इसमें बैट के फील बहुत ही कंफरेबल आता है तो राइटरेजगर मैं सबसे पहले आप से सवाल इसमें अब सेट कर सकते हैं और मिला भी सकते हैं यह पर फॉंच की आप्शन भी इस पर कॉंटेक्ट इसमें काफी चीजे और बड़ा एड़ा इड़्यस्टेबल स्टेरिंग अर इसका अच्छा इसका काड़ी के स्पीड़ मीटर में देख रहा हूं यह ऑपट्र अप्रम मेरे भाई मैं चलना चाहूंगा हम आपके infotainment की तरफ सिस्टम की तरफ बड़ा एक खुबसूरत infotainment system बीच में लगा हुआ है जिसके अदर 7-inch की एक screen है sound system इसके 6 speakers पर मुश्टमिल है इनके साथ tweeter भी अटाश्ट है dual zone climate control मौजूद है इस गाड़ी में इसका तो बात की जाए तो यह AC बगारा की तो यह आप अपनी हिसाब से दोनों फ्रेंट करना temperature adjust कर सकते हो दोनों साइट का अलादा हो जाता है मतलब कि कोई चाहता है लो करना तो वो कर सकता है कोई हाई करना चाहता है तो यह नों के पास options है फरेंट बैटे वे देन और बाकी बात की जाए तो interior wise गाड़ी और चलने में बहुत comfortable राइट अब मैं चलूँगा गेर्स की तरफ 6 speed trip tonic इसमें transmission system लगा हुआ है armrest इसके अंदर बहुत comfortable है compartments अच्छे खासे मौजूद है बहुत ही ample leg space और head space इस गाड़ी के अंदर पाई जाती है door panels और handles एक बड़ी premium quality के हमें देखता है इस गाड़ी के अंदर जो मौजूद है अगर हम बात करें rear view auto dimming mirrors की तो वो भी इस गाड़ी में मौजूद है separate mirrors उसमें लगे हुए है lamps भी आते हैं each visor के साथ sun glass holder है और sun roof भी इस गाड़ी में मौजूद है seat cushioning की अगर हम बात करें तो बड़ी comfortable एक allotment आती है driver की seat और passenger seat भी बड़ा comfortable महसूस करता है गाड़ी के अगर हम बात करें safety features की इस गाड़ी में तो dual airbags के साथ यह गाड़ी आती है traction control के साथ आती है ABS प्लस EBD braking system इस गाड़ी में मौजूद है air winds भी इसके गाड़ी में पीछे लगे है ताकि back passengers को भी अच्छी खासी comfort रहे तो यह हमारा review था Hyundai Elantra गाड़ी का बड़ी खुबसूरत गाड़ी है drive में भी बड़ी अच्छी है अगर आपको यह review पसंद आया तो हमारे OLX Motors के YouTube चैनल को like करें share करें और subscribe करें और हमें follow करें Facebook के उपर और Instagram के उपर at OLX Motors अगर आपको हमसे कोई बात करनी है तो आप हमें comment section में रुजू कर सकते हैं thank you so much for this review keep tuned in for another review just like this see you next time Allah Hafiz